हेलो फ्रेंड नमस्ते कैसे हैं आई हो सब लोग अच्छे होंगे खुश होंगे तो चलिए अस बताने जा रहे हैं पट्याला सलवार की कटिंग फ्रेंड इसमें मैं सिरव इसकी कटिंग दिखाऊंगी अगली वीडियो आपको मिलेगे इसकी स्टेचिंग की फ्रेंड तो हमा सबसे पहले करेंगे बेल्ट की कटिंग तो बेल्ट की लंबाई निकालेंगे हम 22-23 इंच तक की इतनी ही लंबी रखेंगे इस से जादे नहीं रखेंगे और चोड़ाई लेंगे हम 9 इंच की मेंडियम साइज की सलवार बनाते हैं तो उसकी चोड़ाई 9 इंच ही लेते हैं तो एकदम सही रहती है दो इंच उसमें पलट जाती है कमर बन डालने के लिए तो साथ इंच की बजती है तो हमारी बेल्ट सही आ जाती है एकदम बिल्कुल नीचे को नहीं भागती है ना उची रहती है तो चलिए फटा-फट कटिंग कर लेते हैं हम बेल्ट की फ्रेंड हमारे चैनल पर पहले बार है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए तो चलिए कटिंग कर लेते हैं थोड़ा सा कपड़ा जोइन होगा तो मैं इसके स्टेचिंग करूंगी तब उसमें जोइन करके आप सब के लिए जरूर दिखाऊंगी स्टेचिंग की वीडियो फ्रेंड हमारी वीडियो में फुल्क बने रहे हैं कुछ ना कुछ नया जरूर मिलेगा सेखने को बहुत ही सरल और आशान तरीके से कि चलिए यह में डवल कर लिया आप चहाएं वैसे ही कपड़ा भिषा लें तो मैं इसी तरह से कटिंग कर लेती हूं तो मैं लंबे-लंबे कपड़े में निकालूंगी सबसे पहले निकालेंगे सामने बाले पार्ट तो देखिए इनकी चोड़ाई और यह 10 इंच एक एक इंच जैसे सही है एक दम फेट है तो आदा इंच इदर से दवेगा आदा इंच उदर से दवेगा नौ इंच बज़ चाएगा इसमें 6 इंच के पाइचे रखते हैं नीचे से तो हमारा एक दम कपड़ा सही है तो हम 16 इंच की हमें लमबी सल्वार बनानी है तो 33 इंच के सामने के फाट मीं सात इंच की बेल्ट है तो हमारी कम से कम 40 से सलवार बने की दम फित रहेगी हो एक चलिए हमने छूटी-छूटी से निसान लगा लिए है आभ इनको हम प्जान लगाने के बाद खंटिंग करेंगे थोड़ा बहुत सिलाई में जाएगा उसके लिए हमने एक इंच एक्ष्टर ले लिया है कपड़ा 40 इंच के हमें फिर तयार बनानी है सलवाद तो यहां से भी कपड़ा जोएंड है यहां से भी हम कटिंग कर लेते हैं तो यहां से भी होगी हमारी कटिंग पार्ट निकलाएं देखिए हमने बेल्ट निकाल लिए सामने की पार्ट निकाल लिए हैं तो हम इस तरह से निसान लगा लेंगे जिससे हमारा कपड़े की पहचार रहेगी आगे वो सीधा और उल्टा अब जो कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हमें कली निकाल लिए है इसे हमने डबल फोल्ड में बिचा लिए चार कली निकाल लिए इसमें कली हम थोड़ी उचाई पे लेंगे क्योंकि हमारे सामने के पात है बोष चोड़े है उनकी चोड़ा है तो इनकी हम कली की थोड़ा उचा करके कटिंग करेंगे तो हमें थोड़ा सा कपड़ा बचाना भी है क्योंकि मैं पाइचे अलग से जोइन्ड करती हुं तो चलिए यहां पे हमने लगा लिया 33 पे 33 के लंबाई सामने बाले पाड़ते तो हमने तीन इंच कम कर दिया था तीस इंच पे यहां पे निसान लगा लिया है जादे कम नहीं कर रहा है तो इस तरह से में छोटे-छोटे निशान लगा लिए अब इसको हम कटिंग कर लेंगे और जो कपड़ा ऊपर की साइड बचा हुआ है इसमें से हमें पाहिचे अलक्षिन लगाते हैं तो उसमें हमें पाहिचे के लिए ये काम आ जाएगा कपड़ा यहां से कटिंग लिए सीधा-सीधा और बहुत ही सरल तरीके से बताये फिरेंड बहुत ही आसान है यहां से इंचिटेव को रखा इधर वाले कोने तक हमने अब यहां पर हम छोटे-छोटे से इस तरह से निशान लगा लेंगे इन्ही निशानों पर हम कटिंग करेंगे फिर चलिए बरावर से दिखाते हैं इस तरह से लगा लिए अब यहां से हम कटिंग करेंगे बहुत ही आसान तरीचा फ्रेंट बहुत ही सरल है फटाफट कटिंग कर लेते हैं जब हम इसमें म्यानी लगाएंगे तो हमें इसमें से आसन भी निकालना पड़ेगा अभी आसन निकालेंगे हम दस एंच का तो उसमें हम फिर म्यानी जॉइन करेंगे वह भी हम आपको इसकी स्टिचिंग करेंगे तब आप देखना हमारी वीडियो को बहुत अच्छे से तो अभी हम आशन की कटिंग जरूर दिखाएंगे तो यहां से कप्ड़ा जोइन रहे तो चलिए यहां से भी हम कटिंग कर लेते हैं कि अच्छे से सलवार की कटिंग हो गई है देखिए चारो कले भी निकल आई है और हमने बेल्ट भी निकाल लिया है और पाइचे के लिए कपड़ा भी बचा लिया है तो देखिए अभी दिखाएंगे इसमें हम जहां से हम आसन निकालेंगे अभी और ये कपड़ा है हमारा पाइचे के लिए तो चलिए हमने कली को फेला लिया है अब चारों कली हमारी एक ही साथ में बिच्छी हैं और एक ही साथ हम आसन निकालेंगे आसन निकालेंगे हम 10 इंच का इसे उपर भी दबेगा थोड़ा सा थोड़ा नीचे दबेगा तो 9 इंच का बच जाएगा और 7 इंच की हमारी बेल्ट रह जाती है शिलाई के बाद तो 9 में 7 जोड़ दो 16 हो गए 16 इंच का आसन मीडियम साइज की आरत के लिए एक दम फिट रहता है फ्रेंड एक यार ट्राइ करके जरूर देखना चाहें आपके पास अगर बनीगी है तो इसको अच्छे से इंची टेप से नापने 16 इंच का हमारा आसन सही रहता है अब इसी मैंसे मैं जो रूमाली होती है बो निकाल लूँगी क्यों हमें ये रूमाली इसमें लगानी है तो भी हम इसमें से ही निकालेंगे थोड़ा सा ऐसे करके रखो और चौक से निसान लगा लो तो हमारी रूमाली भी अच्छे से निकलाएगे देखिए और यहां से भी थोड़े सा कप्ड़े को कट कर दो तो हमने रूमाली को तो चारो पल्ट काट लिए वो मैंने ध्यान नहीं दिया कोई वान नहीं रूमाली तो हमें दो ही लगानी पड़ेंगी पल्ट क्योंकि दो हमारे ज्यादे हो गए है तो यहां से हम रूमाली जोइन करेंगे फ्रेंड यह हमारी बेल्ट है और यह हमारे पाइचे हैं सलवार की कटिंग हो गई है फ्रेंड